तो देखिए, आज हम जो हमने इससे पहले के जो टॉपिक डिस्कस किए हैं संविधान सभा के संबंध में, जिसमें कि आपको ये बताया गया था कि संविधान सभा का गठन कब किया गया और कितने वर्ष, कितने दिन में ये जो संविधान था हमारा बनकर तैयार हुआ और किस दिन इसको अंगीकृत किया गया और किस दिन सार्वजनिक रूप से इसको लागू किया गया। ये सारी ही चर्चा हम कर चुके हैं। इसके बाद आपको मोटा मोटा मैंने ये भी बता दिया था कि जो संविधान सभा थी उसके प्रथम अध्यक्ष कौन थे, साथ ही साथ इनके जो स्थायी अध्यक्ष थे वो कौन थे, उपाध्यक्ष कौन थे और साथ ही संवैधानिक सलाहकार कौन थे। अगर आपको ये जानकारी नहीं है तो आप पहले इससे पहले का जो वीडियो है उसको अच्छे से देख लो, या फिर जो आपको नोट्स मैंने बनवाए हैं उसको आप लोग थोड़ा सा स्टडी करके रिवीजन कर लीजिए, ठीक है। देखिए, आज का जो हमारा विषय है पढ़ने का, उसमें हम संविधान सभा की वे बातें डिस्कस करेंगे जो कि आप लोगों के एग्जामिनेशन में, चाहे वो ग्रुप सी का हो चाहे पीसीएस का हो, हर परीक्षा में वो बहुत ज्यादा पूछा जाता है। आपने कई सारी समितियों के नाम सुने होंगे, तो परीक्षा में पूछा जाता है कि उक्त समिति के अध्यक्ष कौन थे, है ना। इसी प्रकार से आप लोगों ने संविधान के कितने भाग हैं, 22 भाग हैं, ठीक है, कितनी अनुसूचियां हैं, 12 अनुसूचियां हैं, पहले कितनी अनुसूचियां थी, फिर कौन से संविधान में कौन सी अनुसूची को सम्मिलित किया गया, ये सारी ही बातें आज हमने अपनी चर्चा के विषय में रखी हैं। <coughs> सॉरी, तो चलिए चर्चा आरंभ करते हैं। तो ये सब जानने से पहले हम ये जानते हैं कि जब संविधान सभा का गठन किया गया और उसके लिए 11 दिसंबर 1946 के दिन 1946 में राजेंद्र प्रसाद जी को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया। तो उसके दो दिन बाद 13 दिसंबर 1946 के दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू एक उद्देश्य प्रस्ताव लेकर के आते हैं। तो प्रश्न आप लोगों के लिए यहाँ पर भी बन जाता है कि उद्देश्य प्रस्ताव, संविधान सभा का उद्देश्य प्रस्ताव किसके द्वारा लाया गया? तो आंसर रहेगा आपका कि पंडित <clears throat> नेहरू द्वारा यह उद्देश्य प्रस्ताव लाया गया था, ठीक है ना। अब ये उद्देश्य का मतलब तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि कई टाइम से हम लोग पेडागॉजी भी पढ़ रहे हैं, वहां पर आपको हमेशा उद्देश्य बताए जाते हैं, आयोग पढ़े हैं हमने, हर आयोग का उद्देश्य पढ़ा है। कोई भी काम अगर करना है तो उसकी मुख्य धारा क्या होगी, इस बात का निर्णय उद्देश्य द्वारा किया जाता है कि संविधान अगर हम बना रहे हैं तो संविधान में क्या-क्या बातें सम्मिलित होनी चाहिए, उनका क्या उद्देश्य होगा, क्या-क्या वो पूर्ति करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला इन्होंने कहा कि संविधान सभा जो है वो भारत को एक स्वतंत्र, संप्रभु और गणराज्य के रूप में घोषित करती है।
ठीक है, कि हम इस संविधान में उन बातों को सम्मिलित करेंगे जिससे कि हमारा जो राष्ट्र है वो स्वतंत्र, संप्रभु और पूर्ण रूप से जनतंत्र या कहें कि गणराज्य घोषित हो जाए। इसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जो भी अभी तक ब्रिटिश भारत जो था, मतलब वह क्षेत्र जहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट सीधे तौर पर हुकूमत कर रही थी या शासन कर रही थी, उसको ब्रिटिश भारत कहा जाता है और अन्य जो क्षेत्र थे उनको देसी रियासतें कहा जाता है। मैंने आपको बताया है इससे पहले भी। तो भारतीय राज्यों में शामिल सभी क्षेत्र और भारत से बाहर के कोई भी क्षेत्र हों, वो अगर भारत में शामिल होना चाहेंगे तो शामिल हो सकते हैं। उसके लिए कुछ शर्तें भी बनानी है, वो भी संविधान सभा में रखा जाएगा। जैसे कि आपने पढ़ा ही है भाग एक में, इसी बात की संस्तुति की गई है भाग एक और दो में कि अगर कोई बाहरी राज्य भारत में शामिल होता है तो उसके सभी नागरिक उसी दिन से भारत के नागरिक कहलाएँगे। ठीक है ना। अभी हम पढ़ेंगे आगे नागरिकता की क्या शर्तें हैं, भारत में नागरिकता किस आधार पर दी जाती है। उसी क्रम में जो अभी सी ए ए बना था उसको भी हम डिस्कस कर लेंगे, राइट। तो ये बहुत सारी बातें इसमें पहले ही चर्चा में लाई जानी चाहिए, ऐसा उद्देश्य में रखा गया। फिर एक और उद्देश्य इसमें रखा गया कि हमारा जो भारत राष्ट्र है उसकी सीमाएँ कहाँ तक होंगी, इसका निर्धारण भी कर देना चाहिए, ठीक है ना। और इसके अतिरिक्त जो भी शक्तियाँ, जो भी प्राधिकार हमारे केंद्र को दिए जाएँगे, उसका किस प्रकार से विकेंद्रीकरण होगा, कौन-कौन से उपक्रम सरकार के अंग होंगे, ये सब कुछ बातें। इसके अतिरिक्त हम अब सामाजिक न्याय लाने के लिए, आर्थिक उन्नति के लिए और हमारी जो जनता है उनको कॉन्फिडेंस में लाने के लिए, उनको अच्छा फील कराने के लिए कि जैसे अभी तक वो पिछले कई दशक से अंग्रेजों की गुलामी को झेल रहे थे, अब वो किस रूप में स्वतंत्रता प्राप्त करें, क्या उनके जीवन में बदलाव आए, ये सारी बातें इसमें सम्मिलित होनी चाहिए। तो कौन से मौलिक अधिकार उनको दिए जाने चाहिए और राज्य के क्या नैतिक कर्तव्य होंगे, ये सारी बातें इसमें रखी गई, में रखी जानी चाहिए, ये उद्देश्य लाया गया। फिर जो पिछड़े वर्ग के लोग हैं, अल्पसंख्यक हैं और जनजातीय क्षेत्र हैं, उनको हम किस रूप में सुरक्षा प्रदान करेंगे, ये बात का उपबंध भी इसमें होना चाहिए। आपने संविधान पढ़ा ही है, कोई पहली बार तो आप संविधान नहीं पढ़ रहे हैं ना, तो आप लोगों को ये अपनी जो प्रीवियस लर्निंग है, जो प्रीवियस स्टडी है कॉन्स्टिट्यूशन का, उसके आधार पर पता ही होगा कि भाई एस सी एस टी के लिए क्या-क्या प्रोविजंस बनाए गए हैं, ठीक है, ओबीसी के लिए क्या प्रोविजंस बनाए गए हैं, ठीक है ना, महिलाओं के लिए क्या प्रोविजंस बनाए गए हैं, ग्रामीण क्षेत्रों के लिए क्या प्रोविजंस हैं और शहरी क्षेत्रों के लिए क्या प्रोविजन, ये सारी ही बातें आप लोगों को पहले से पता होती है। अभी इस वीडियो के माध्यम से हम सिर्फ एक प्रकार का क्या है कि रिवीजन कर रहे हैं कि आप जो पढ़ा है आपने वो रिकॉल कर लें, और कहीं पर अगर कुछ नहीं पढ़ पाए हैं या फिर आप चर्चा से आपकी चला गया हो तो उसको आप यहाँ पर सम्मिलित कर लें, ठीक है।
इसके बाद <clears throat> अब वही बात आती है फिर भूमि, समुद्र और वायु सभी क्षेत्रों में देश की जो सैन्य क्षमता है वो किस रूप में कार्य करेगी, कैसे देश को हम एक अक्षुण्ण बनाए रख सकते हैं, ये भी यहाँ पर रखा गया है ना। तो किस प्रकार से हम सुरक्षा प्रदान करेंगे, क्या उसके नियम बनेंगे, इसको भी सम्मिलित किया जाएगा। फिर इसके अतिरिक्त और भी कई सारी बातें इसमें शामिल की गई उद्देश्य प्रस्ताव में। और इस प्रकार 13 दिसंबर 1946, 1946 को लाया गया यह प्रस्ताव लगभग 22 जनवरी 1947 के दिन सभी के द्वारा स्वीकार कर लिया गया। देखिए, आप आज भी आप संसद की प्रणाली को जानते हैं कि जब कोई प्रस्ताव लाया जाता है तो ये आवश्यक नहीं है कि उसको स्वीकार कर लिया जाए, उसका विरोध भी किया जा सकता है, है ना। जैसे कि अभी किसान बिल पर बहुत ज्यादा बहस चल रही है, तो जब किसान बिल का प्रस्ताव आया था तो उस पर जो अपोजिशन थी, जो विपक्ष था, उसने बाइकॉट भी कर दिया था, ठीक है, स्वीकृति नहीं दी थी, लेकिन बहुमत होने के कारण वो पारित हो गया। तो इस प्रकार से ये जो उद्देश्य प्रस्ताव लाया गया था, ये 13 दिसंबर को लाने के बाद कई सारी इसमें चर्चाएँ हुई होंगी, कई सारी बहस हुई होगी। अगर नेहरू जी इसको लाए हैं तो नेहरू जी से कई सारे लोगों ने प्रश्न किए होंगे कि आप बताइए कि ये जो आप उद्देश्य रख रहे हैं ना, इस उद्देश्य की प्राप्ति हम कैसे कर सकते हैं। तो उन सभी के नेहरू जी ने उत्तर दिए होंगे, संतुष्ट किया होगा। इस प्रकार से ये प्रस्ताव क्या है आपका, स्वीकार कर लिया गया। और अब हम आते हैं संविधान सभा के जो प्रमुख समितियाँ थी वो क्या-क्या थी इस पर। देखिए, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि इसमें 8 ऐसी समितियाँ थी जिनका अत्यधिक महत्व है, जिनको बड़ी समितियाँ कहा जाता है, जिनके प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे भी जाते हैं। आपका जो पढ़ने का उद्देश्य इसको है और जो मेरे पढ़ाने का उद्देश्य है वो सिर्फ है परीक्षा के दृष्टिकोण से हम इसको पढ़ें, ताकि जो जो हम पढ़ रहे हैं वो एग्जाम में किस रूप में आता है ये आप लोगों को पता रहे। सबसे बड़ी समिति में पहली है आपकी संघ शक्ति समिति। इसके अध्यक्ष हैं जवाहरलाल नेहरू। देखिए, आपको कुछ नहीं करना है, किस समिति का क्या कार्य था ये अभी चर्चा का विषय आपके लिए है भी नहीं, तो आप फिलहाल इस बात पर फोकस करें कि आप जो समिति पढ़ रहे हैं उसके अध्यक्ष कौन थे, ये आपको याद रहे। तो संघ शक्ति समिति और संघीय संविधान समिति, इन दोनों ही समितियों के अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू। फिर है प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। कैसे याद रखते हैं इसको आप देखिए, आपको जानकारी है कि जो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे उनने जो अलग-अलग राज्य थे उनका एकीकरण किया, ठीक है, सभी राज्यों को इकट्ठा किया उन्होंने।
तो अलग अलग प्रांतों को इकट्ठा करने वाला व्यक्ति जो है वो कौन है? सरदार पटेल हैं। तो इसीलिए प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष कौन है? सरदार पटेल। ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। प्रारूप समिति तो आपने बचपन से पढ़ा होता है, बताने की आवश्यकता ही नहीं है। ड्राफ्टिंग कमेटी से बोलते हैं हम। इसकी अध्यक्षता की थी बी आर अंबेडकर जी ने, ठीक है। इसके बाद मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यकों संबंधी जो परामर्श समिति थी उसका भी अध्यक्षता करने का श्रेय श्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को जाता है। और इस समिति के अंतर्गत दो उप समितियाँ रखी गई थी। पहला था मौलिक अधिकार उप समिति और दूसरा है अल्पसंख्यक उप समिति। दोनों को साथ मिला करके जो समिति बनी उसे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने हेड किया और इनके जो आ, सब उप समितियाँ बनी थी उनको मौलिक अधिकार की जो समिति है उसे जेबी कृपलानी ने और अल्पसंख्यक की जो उप समिति है इसे एच सी मुखर्जी ने हेड किया या फिर ये इनकी अध्यक्षता की थी। अब एच सी मुखर्जी का नाम अगर आ ही रहा है तो मैं दोबारा रिकॉल करा दूँ आपको कि जो एच सी मुखर्जी हैं वो संविधान सभा के उपाध्यक्ष भी थे, ठीक है। प्रतिक्रिया सॉरी प्रक्रिया नियम समिति की अध्यक्षता संविधान सभा के अध्यक्ष श्री डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने की थी। राज्यों के लिए जो समितियाँ बनाई गई उनकी अध्यक्षता करने का जो श्रेय जाता है वो जवाहरलाल नेहरू जी को है। संचालक समिति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो एक बार फिर देख लीजिए आप कि संघ शक्ति समिति, संघीय संविधान समिति और राज्यों के लिए समिति यानी कि राज्यों से समझौता करने वाली समिति, ये तीन समितियों का संचालन या अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू जी ने की थी। तो आप एक काम कर सकते हैं कि आप जवाहरलाल नेहरू लिखें और डैश करके तीनों समितियों का नाम लिख दें, आपको याद हो जाएगा। इसके बाद फिर प्रांतीय संविधान समिति, मौलिक अधिकारों की जो समिति थी, उप अल्पसंख्यकों संबंधी परामर्श समिति, इनका, इनकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल जी द्वारा की गई थी, ठीक है। तो इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं आप कि वल्लभ भाई पटेल जी से उनके ऊपर ज़िम्मेदारी थी कि उन्हें भारत के अलग देसी रियासतों को भारत में जोड़ना है, भारत के राज्यों को सम्मिलित करना है, एकीकृत करना है। तो इसका मतलब ये था कि हर राज्य में अलग तरीके के लोग रहेंगे, उनके मौलिक अधिकारों की ये बात करेंगे, समझाएँगे उनको हम ये अधिकार आपको दे रहे हैं, अल्पसंख्यकों को समझाएँगे कि हम आपको पूर्ण रूप से क्या बोलते हैं जो बहुसंख्यक है उनके समान सम्मान देंगे, ये सब कुछ। तो ये सारा काम जो है सिर्फ़ एक ही व्यक्ति के पास चला जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। इस तरह से आप याद कर सकते हैं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने प्रांतीय एकीकरण के लिए प्रांतीय संविधान समिति की अध्यक्षता की और सारे प्रांतों को साथ जोड़ने के लिए उन प्रांतों में रहने वाले सभी लोगों को मौलिक अधिकार देने की संस्तुति भी की और साथ ही साथ जो अल्पसंख्यक वर्ग थे जिनमें डर था कि हम भारत के साथ क्यों जुड़े, तो उनको जोड़ने के लिए भी उन्होंने कार्य किया। तो इस प्रकार से आपको याद रहेगा। याद करने का तरीका है वैसे कि प्रांतीय संविधान समिति और मौलिक अधिकारों और अल्पसंख्यक की संबंधी समिति जो थी वो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी द्वारा अध्यक्षता उसकी की गई थी।
प्रारूप समिति, प्रारूप समिति तो याद करने की आवश्यकता ही नहीं है, इतना पढ़ चुके हैं आप लोग। Drafting committee B R Ambedkar ji द्वारा ये बनाए, मतलब इसकी अध्यक्षता की गई थी। इसके बाद अगर बात करते हैं मौलिक अधिकारों की उप समिति की, ठीक है, तो जेबी कृपलानी और अल्पसंख्यक उप समिति की एच सी मुखर्जी। फिर संचालन और प्रक्रिया, भाई जो अध्यक्ष होता है किसी भी पार्टी का वही तो संचालन करता है और वही प्रक्रिया का जो नियम होते हैं उनका निर्धारण भी करता है। तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? राजेंद्र प्रसाद थे। तो संविधान सभा की प्रक्रिया कैसे चलेगी और संचालन कैसे होगा, इस सारी ही चर्चा कौन करेगा? ये सारे ही जो अधिकार किसके हाथ में होंगे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के हाथ में, ठीक है। तो प्रक्रिया नियमन नियम समिति, प्रक्रिया के नियम कौन बनाएगा? अध्यक्ष बनाएगा। संचालन समिति, संचालन कौन करवाएगा? अध्यक्ष करवाएगा। तो इस तरीके से प्रक्रिया नियम समिति और संचालन समिति दोनों की ही अध्यक्षता राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा की गई थी। इसको भी आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। याद करने के तरीके आप लोग ढूंढिए खुद से भी, पढ़ते पढ़ते कई सारे आपको निमोनिक मिल जाते हैं, कई सारे आपको शॉर्टकट मिलते हैं, लेकिन जो शॉर्टकट जो निमोनिक आप खुद से बनाते हैं वो आपको याद रहता है रेदर देन दूसरे के बनाए हुए निमोनिक की अपेक्षा। फिर है छोटी छोटी जो समितियाँ थी उनमें देख लेते हैं हम, कुछ समितियाँ हैं <clears throat> इनको आप बाय हार्ट कर लीजिएगा। सबसे पहले तो राष्ट्रीय ध्वज संबंधी समिति, ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई। फिर है मौलिक अधिकार, अल्पसंख्यक, जनजातीय, बहिष्कृत क्षेत्रों के लिए सलाहकार समिति, मैंने बताया था आपको ये सारे काम कौन करता आ रहा है अभी तक, सरदार वल्लभ भाई पटेल ही करते आ रहे हैं, तो इन्होंने इसकी अध्यक्षता की, ठीक है। सदन समिति जो है बी पट्टाभी सीतारमैया, इन्होंने की, ठीक है। संचालन समिति जो है कार्य संचालन समिति, ये एम के एम मुंशी जो हैं उन्हों-, उनके द्वारा की गई। ठीक है, संचालन समिति अलग है और कार्य संचालन समिति अलग है, इसमें कंफ्यूजन नहीं करना है आपने, राइट। संचालन समिति बड़ी है, कार्य संचालन समिति उससे छोटी समिति में आती है। और संविधान सभा के सभी कार्य जो हैं सम, उनके संबंधी समिति जो है उसको जीवी मावलंकर जी द्वारा किया गया, ठीक है। इस प्रकार से ये कुछ छोटी और बड़ी समितियाँ आपको मैंने बता दी हैं, इनको आप थोड़ा सा लर्न कर लीजिएगा। और ये पीडीएफ है तो मैं आप लोगों को भेजता ही हूँ, आपके ग्रुप में आपको जानकारी है ही। तो पीडीएफ को अभी एज it is note करने की आवश्यकता नहीं है, आपको ग्रुप में मिल जाएगा। और बाकी आप लोग जो ये वीडियो है इस वीडियो को पॉज कर करके भी इसे नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम कि हमारी जो संविधान सभा थी उसके कितने सत्र हुए, ठीक है, और कौन सा सत्र किस तारीख को हुआ। ये कौन सा सत्र किस तारीख को हुआ ये महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण ये है कि जो सत्र हैं वो कितने हुए हैं। तो टोटल 11 सत्र बताए गए हैं संविधान में कि 11 सत्रों के माध्यम से हमारा जो ये संविधान सभा है वो संपूर्ण हुई है, ठीक है। और 14 जनवरी 1950 के दिन 26 जनवरी के दिन ये लागू हुआ था ना सार्वजनिक तौर पर तो 24 जनवरी, सॉरी 24 जनवरी को दो दिन पहले सभी सदस्यों ने एक बैठक करके भारत के संविधान पर अपने हस्ताक्षर किए, ठीक है। तो ये आप याद कर लीजिएगा। अगर आप ये हो गया हो तो मैं आगे बढ़ता हूँ। आप लोग तो पॉज करके भी इसको क्या कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। देखिए कौन सा सत्र किस तारीख को है ये आवश्यक नहीं है। ग्यारहवां सत्र आपके लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ग्यारहवें सत्र के अंतर्गत ही संविधान पूर्ण रूप से बनकर के तैयार हुआ था, ठीक है। बाकी इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आप लोगों के लिए, तो इतना ज्यादा ध्यान इसमें आप ना दें। अब इसके आगे चलते हैं हम कि जो हमारा संविधान बना है उसमें कौन-कौन से जो देश हैं उनके संविधानों को पढ़ करके वहां से अच्छी-अच्छी बातों को स्वीकार करते हुए अपने संविधान में लागू किया गया है। तो देखिए सबसे पहले तो भारत शासन अधिनियम मैंने आपको पढ़ाया था ना, भारत शासन अधिनियम पूरा पढ़ाया हुआ है और ये डिस्कशन पूरा हमारा वीडियो में है भी, आप देख सकते हैं ऊपर दोबारा अगर आप भूल गए हो किसी कारणवश तो। भारत शासन अधिनियम 1935 से तो बहुत सारे जो उपक्रम है वो लिए गए, सॉरी उपक्रम जो कह रहा हूँ, जो नियम है या जो संविधान की धाराएं हैं वो ली गई हैं। और कौन-कौन सी विशेषताएं हैं, देखिए संघीय तंत्र, राज्यपाल का कार्यालय, न्यायपालिका, लोक सेवा, आपातकालीन उपबंध और प्रशासनिक वितरण। तो ये कुछ बातें हैं, जो विशेषताएं हैं जो भारत शासन अधिनियम 1935 ली गई थी, क्योंकि भारत शासन अधिनियम 1935 बहुत ही अच्छा था और इसमें कई सारी बातें कह दी गई थी जिनको पुनः उल्लेखित करने की आवश्यकता मालूम नहीं पड़ रही थी, ठीक है। तो संघीय तंत्र यानी कि जो भारत है वो संघीय प्रणाली के अंतर्गत चलेगा, सारे ही राज्य जो है वो संघ को सपोर्ट करेंगे, लेकिन राज्यों को भी शक्ति दी जाएगी। राज्यपाल का कार्यालय, ठीक है, कि प्रत्येक राज्य में एक राज्यपाल होगा जो कि राष्ट्रपति को सपोर्ट करेगा। न्यायपालिका, इसके बाद लोक सेवा आयोग, लोक सेवा आयोग और आपातकालीन उपबंध, ठीक है। आपातकालीन आप जानते ही हैं उन्नीस सौ बावन, सॉरी तीन सौ बावन, छप्पन और साठ में है, आगे डिस्कस करना है हमने उस पर। इसके अलावा प्रशासनिक वितरण जो है ये सब कुछ भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। अब आते हैं हम जो प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, ब्रिटेन का संविधान, ब्रिटेन से कौन-कौन सी बातें हमने ली हैं। देखिए क्योंकि हमारे देश में ब्रिटिशर्स का ही राज चल रहा था, तो ब्रिटेन की कई सारी जो संविधान की बातें थी, विशेषताएं थी, उनसे हमारे शिक्षाविद थे या फिर जो कहे कि विद्वान लोग थे वो ऑलरेडी वाकिफ थे, उन्हें पता था। तो उस संविधान को पढ़ करके कई सारी बातें इन्होंने शामिल की, जैसे संसदीय शासन।
भारत में अगर हम कहें कि पावरफुल क्या है तो पावरफुल संसद है, ठीक है, ना प्रधानमंत्री है ना ही राष्ट्रपति है, क्योंकि प्रधानमंत्री अपनी इच्छा से कोई नियम लागू नहीं कर सकता, राष्ट्रपति भी अपनी इच्छा से कोई नियम लागू नहीं कर सकता, संसद ही जो है वो नियमों में बदलाव कर सकती है या फिर कोई नया नियम पारित कर सकती है। अब आप ये कहेंगे कि राष्ट्रपति कई बार अध्यादेश निकाल देता है, तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए कि उस अध्यादेश की मान्यता सिर्फ और सिर्फ छह माह के लिए होती है। अगर संसद उसको नकार दे तो उस अध्यादेश की कोई वैल्यू नहीं रहती। इस प्रकार से राष्ट्रपति के ऊपर संसद का ही प्रभाव रहता है और संसद जो है वो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों से मिलकर के बनती है, तो राष्ट्रपति अंग है उस सभा का, ठीक है, संसद का। इसके बाद देखिएगा विधि का शासन। विधि का शासन मतलब कानून का शासन, जो कानून बनाया जाएगा उसका तटस्थ रूप से पालन करना पड़ेगा और उसका पालन न करने पर दंड की जो है प्रक्रिया होगी। विधायी प्रक्रिया कि विधानसभा में या लोकसभा में क्या होगा, विधायिका बनेंगी, सॉरी विधायक बनेंगे आपके, या फिर कहें कि विधि बनेगी और उस विधि का फिर पालन कराना पड़ेगा, ठीक है। ये प्रश्न पूछा भी जाता है कि विधि का निर्माण कहाँ होता है, तो या तो संसद में होता है अगर हम केंद्र की बात करें, या फिर राज्यसभा, सॉरी राज्य में विधानसभा और विधान परिषद में होता है, ठीक है। इसके बाद है एकल नागरिकता। अब एकल नागरिकता क्या है कि जो व्यक्ति भारत का नागरिक है वो किसी और राष्ट्र का नागरिक नहीं बन सकता। अगर वो किसी और राष्ट्र की नागरिकता लेता है तो भारत की नागरिकता उसको छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। अमेरिका में क्या है कि ड्यूल सिटीजनशिप है, मतलब अमेरिका का नागरिक कहीं दूसरी जगह का नागरिक भी हो सकता है। मंत्रिमंडल प्रणाली, मंत्रिमंडल आप जानती हैं कैबिनेट मिनिस्ट्री होती है, ठीक है, जिसमें मुख्य वो जो प्रधानमंत्री वो मुख्य होता है केंद्रीय शासन व्यवस्था में, और जो आपका राज्य है वहां पर मुख्यमंत्री मुख्य होता है, उनकी सहायता के लिए अन्य मंत्रियों को शामिल किया जाता है। फिर परमाधिकार लेख, संसदीय विशेषाधिकार और द्विसदना सदनवाद। द्विसदन मतलब कि राज्यसभा और लोकसभा, ठीक है। और राज्यों में भी कई सारे राज्यों में विधानसभा के साथ विधान परिषदें भी होती हैं, लेकिन यहाँ पर बात की जा रही है केंद्र की। संयुक्त राज्य अमेरिका का संविधान। अब संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से कौन कौन सी बातें ली गई थी, तो सबसे पहली बात थी यहाँ पर मूल अधिकार, जो कि सबसे ज्यादा पूछा गया प्रश्न है परीक्षाओं में। मूल अधिकार की बात अमेरिका के संविधान में कही गई है और भारत में भी ये मूल अधिकार अमेरिका के संविधान से ही लिया गया था। न्यायपालिका की स्वतंत्रता, जो न्यायपालिका है उस पर किसी भी प्रकार का कोई दबाव नहीं रहेगा, कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा, ठीक है।
और वो जो न्यायपालिका है वो स्वतंत्र रूप से नियमों के अधीन रह करके ही कोई फैसला लेगी, भावनाओं में रह करके नहीं लेगी, ठीक है। न्यायिक पुनरावलोकन का सिद्धांत, अगर कोई भी कानून बन गया है तो उस कानून की समीक्षा की जा सकती है, ये भी अमेरिका से ही लिया गया है, ठीक है। माना कि अभी किसान बिल बन चुका है, कानून बन चुका है आपका, लेकिन अब जो किसान है वो परेशान है, वो चाह रहे हैं कि ये कानून जो है वापस लिया जाए, ये हमारे हक में नहीं है, तो अब उस पर पुनरावलोकन होगा, रिव्यू होगा, और रिव्यू कौन करेगा? सुप्रीम कोर्ट करेगा, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट में याचिका डाली जा सकती है और उसके माध्यम से अगर चाहे तो संसद भी उसका रिव्यू करके उसको दोबारा से चेंज कर सकती है। उपराष्ट्रपति का पद भारत में, देखो ब्रिटेन में तो प्रधानमंत्री मुख्य होता है, राष्ट्रपति ऐसा कोई वहाँ पर पद होता नहीं है, ठीक है। वहाँ पर तो राजशाही भी रहती है, तो वहाँ की जो राजकुमारी है या फिर कहें कि रानी है या फिर राजा है, वो एक प्रकार से राष्ट्रपति की तरह काम करते हैं। लेकिन अमेरिका जो है वहाँ पर राष्ट्रपति के साथ साथ उपराष्ट्रपति पद भी होता है, तो भारत में भी उपराष्ट्रपति का जो पद है वो अमेरिका से ही लिया गया है। अब ये उपराष्ट्रपति क्या होता है, इसके क्या कार्य होते हैं, ये सब हमको अलग से पढ़ना होता है ना, तो अभी चर्चा नहीं करेंगे इस पर हम। उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का पद से हटाया जाना, ठीक है। तो अगर कोई न्यायाधीश उच्चतम न्यायालय का हो चाहे उच्च न्यायालय का हो, वो सही से कार्य ना कर रहा हो तो उसको उसके पद से हटाया जा सकता है। और इसी प्रकार से राष्ट्रपति को भी पद से हटाने के लिए महाभियोग लाया जा सकता है। ये सारी ही बातें जो है अमेरिका के संविधान से ली गई हैं। फिर आते हैं हम आयरलैंड के संविधान की तरफ। आयरलैंड का जो संविधान है वहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज ली गई है वो है आपकी नीति निर्देशक सिद्धांत, ठीक है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट्स, ठीक। उसके बाद है राष्ट्रपति का निर्वाचन पद्धति। जो राष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होगा, एकल संक्रमणीय पद्धति के द्वारा हम निर्वाचन करते हैं। अभी पढ़ेंगे हम राष्ट्रपति के संबंध में आगे, ठीक है। तो वो कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड के संविधान से ही लिया गया है। राज्यसभा के लिए सदस्यों का नामांकन किस रूप से होगा, ये भी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो आयरलैंड के संविधान से ली जाने वाली विशेषताएँ जो बहुत ज्यादा पूछी जाती है उनमें सबसे पहले तो है नीति निर्देशक तत्व जो है। इसके अलावा राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति कहाँ से ली गई है, तो इसको आप प्लीज याद कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि मिसकंसेप्शन में इसके लिए आप अमेरिका को ही टिक कर दें, because जो राष्ट्रपति के संबंधी बातें हैं वो अमेरिका से ली गई हैं, ठीक है, इस कारण से। फिर आते हैं हम कनाडा से। तो कनाडा में से जो इम्पोर्टेंट लिया गया है, जो एग्जाम के लिए हमारे इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि सबसे पहले तो कि केंद्र द्वारा राज्य में राज्यपालों की नियुक्ति होगी, ठीक है। कनाडा में सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था है कि सभी जो राज्य हैं वो मिल करके केंद्र को सपोर्ट करेंगे और केंद्र के पास अधिकांश शक्तियाँ रहेंगी। जैसा कि आपने देखा भी है, अगर कोई राज्य अच्छे से कार्य नहीं कर पाता है तो उसके खिलाफ फिर आपातकाल भी बैठा दिया जाता है, है ना। अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो भी कोई भी राज्य होता है उसका हेड कौन माना जाता है? महामहिम राज्यपाल को माना जाता है। तो उसकी नियुक्ति केंद्र द्वारा की जाती है। इससे आपने देखा होगा कि जैसे बीजेपी की सरकार है तो सारे राज्यों में बीजेपी के ही राज्यपाल नियुक्त किए गए हैं। अभी कांग्रेस की सरकार आएगी तो वो सबको टर्मिनेट करके अपने जो लोग हैं उनको नियुक्त कर देगी। तो ये चलता रहता है। उच्चतम न्यायालय का परामर्श, न्याय निर्णय, ठीक है, राज किसी भी कार्य को करने के लिए राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेता है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत रहता है, लेता है, और क्या क्या उसकी प्रमुख जो शर्तें हैं वो होती हैं। ये सारी चर्चा का विषय हमारा आगे का है। ऑस्ट्रेलिया का संविधान, अब ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया है तो देखिए समवर्ती सूची। समवर्ती सूची की जो व्यवस्था है वो ऑस्ट्रेलिया से ली गई है। समवर्ती सूची क्या होती है मैं आपको बता चुका हूँ पहले के वीडियोस में, क्योंकि जब हम 1935 का भारत अधिनियम पढ़ रहे थे तो उस समय समवर्ती सूची चर्चा में आई थी, तो वहां पर आप देख लीजिएगा, ठीक है। तीन सूचियां हमारी हैं, राज्य सूची, केंद्र सूची और समवर्ती सूची। और समवर्ती सूची क्या है, जो राज्य और केंद्र दोनों के विषय इसमें समाहित होते हैं। व्यापार, वाणिज्य, समागम की स्वतंत्रता, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक। तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है, ये जो बात है या विशेषता है ये भी ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ही ली गई है। याद रखिएगा आप लोग, हाँ, हमारे देश में भी संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है और इस बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष करता है। ये प्रश्न पूछा गया है कई बार पीसीएस में या समूह में, ठीक है। तो आप लोग नोट कर लीजिएगा कि जब भी संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक होती है तो उसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा की जाती है। और ये जो बात है कि दोनों की संयुक्त बैठक होनी चाहिए, ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। तो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से दो इंपॉर्टेंट जो विशेषताएं हैं, समवर्ती सूची और सदन के दोनों सदनों की, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक के दोनों सम्मिलित किया गया है। जर्मनी से आते हैं तो जर्मनी तो आपको पता ही है कि जर्मनी में हिटलर का शासन था, तो उसने क्या किया होगा, बहुत ज्यादा अत्याचार किया होगा। अत्याचार तो कह सकते हैं क्या, उसने सारे राज्य को, सारे जर्मनी को अपने कंट्रोल में ले लिया था। तो आपातकाल लगा करके सारी शक्तियां जो है वो अपने हाथों में ले ली थी। तो जर्मनी के इस वाइमर संविधान से हमारे भारत संसद ने या भारत संविधान ने आपातकाल के समय मूल अधिकारों का स्थगन ये लिया हुआ है, ठीक है ना। आपातकाल की जो व्यवस्था है वो कहाँ से ली गई है? अभी बताया था आपको, भारत शासन अधिनियम से ही आपातकाल की व्यवस्था ली गई है। लेकिन आपातकाल के समय जितने भी मूल अधिकार होंगे वो समाप्त हो जाएँगे स्वतः ही, ये बात जर्मनी के संविधान से ली गई है, ठीक है। इसके बाद है सोवियत संघ का संविधान। तो सोवियत संघ में क्या है, मूल कर्तव्य। देखो सोवियत संघ या रूस, रशिया आप कहें तो यहाँ पर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट चलती है और जो कम्युनिज्म है उसमें जो गवर्नमेंट चल रही है वो क्या कर रही है कि वो सिर्फ और सिर्फ नागरिकों को उनके कर्तव्यों का बोध करा रही है, चाहे चाइना हो, चाहे रशिया हो, चाहे और भी कहीं हो, चाहे जैसे आपका नॉर्थ कोरिया भी है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि जो राजा ने कह दिया है या जो राष्ट्रपति ने कह दिया वो मानना सबका धर्म है। तो मूल कर्तव्य बताए जाते हैं, उनका पालन करना अनिवार्य होता है, वरना फिर उनको पनिशमेंट मिल सकती है। तो उन मूल कर्तव्यों की जो बात है, विशेषता है, वो कहाँ से ली गई है? सोवियत संघ से ली गई है, या फिर कहें कि रशिया के संविधान से ली गई है। प्रस्तावना में न्याय शब्द का जो प्रयोग है वो भी यहीं से किया गया है, ठीक है। फ्रांस का संविधान, अब फ्रांस के संविधान से क्या-क्या लिया गया है तो देखिए, गणतंत्रात्मक प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता। देखिए हमारा जो देश है वो जनतांत्रिक देश है और जो जनतंत्र है ये एक्चुअली फ्रांस से ही निकल के आया है, फ्रांसीसी क्रांति से। लेकिन उस समय वहां पर स्वतंत्रता, समता और बंधुता, इनको ही जनतंत्र का या फिर कहें कि डेमोक्रेसी का आधार माना जाता था, ठीक है। तो प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समता और बंधुता कहाँ से लिया गया है तो फ्रांस से लिया गया है। लेकिन न्याय कहाँ से लिया गया है तो सोवियत संघ से लिया गया है। तो याद रखना आपको, हमारे संविधान की जो प्रस्तावना है वो बहुत महत्वपूर्ण है। पूरी प्रस्तावना का एक एक शब्द आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो याद रखिएगा इसको आप। हाँ, दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया है फिर? तो दक्षिण अफ्रीका से संविधान में संशोधन की प्रक्रिया ली गई है कि अगर संविधान में कोई नियम बना दिया गया है, कोई कानून बना दिया गया है, तो उसमें हम किस प्रकार से संशोधन कर सकते हैं, इसकी संस्तुति इसमें की गई है, ठीक है। फिर राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन भी किस तरीके से होना चाहिए, ये भी दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया को लिया गया है। तो इस प्रकार से आपके कुछ विशेषताएं हैं हमारे संविधान की, और कौन सी विशेषता कहाँ से ली गई है ये मैंने आपके साथ चर्चा की है। हालांकि इससे पहले भी आपने पढ़ा होगा, लेकिन होता क्या है कि जो हमने पढ़ा होता है उसको कई बार हम भूल जाते हैं। तो आप भूले नहीं, आप मैक्सिमम टाइम रिवीजन करते रहें, याद करने के नए नए तरीके ढूंढते रहें, तो इस प्रकार से आप जो है अपने एग्जाम तक इसको याद रख सकते हैं।
अब हम डिस्कस करेंगे हमारे जो संविधान है उसके कितने भाग हैं कुल। तो आपको जानकारी है इसकी कि इसके संविधान, हमारे संविधान में कुल 22 भागों की, भागों पर चर्चा की गई है, जिनमें से किस भाग में क्या विषय है बस इसी पर मैं चर्चा करूँगा। और इसके बाद जब हम अनुच्छेद पढ़ना आरंभ करेंगे तो वहाँ पर आप लोग देखेंगे कि कौन से भाग में कौन सा अनुच्छेद आता है। फ़िलहाल आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो टेबल है इसको आप नोट ज़रूर करें। तो देखिए भाग एक भाग एक में संघ और उसका राज्य क्षेत्र आता है और ये अनुच्छेद एक से चार तक लिया गया है। तो भाग एक में ये बताया गया है कि भारत एक संघ है, वो कहाँ कहाँ तक फैला हुआ है, कौन कौन सा राज्य उसके क्षेत्र के अंतर्गत आता है, ये सारी ही बातें आपकी भाग एक में की गई है। कैसे सीमांकन किया जाएगा, कैसे राज्यों को अगर अलग अलग करना है, जैसे अभी आपका आंध्र प्रदेश से आपने तेलंगाना अलग किया तो कैसे किया, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग किया तो कैसे किया, सारी ही बातें आपकी भाग एक में ही की गई है। ठीक है, तो अनुच्छेद एक से चार तक भाग एक है। दूसरा भाग है आपका नागरिकता। नागरिकता यानी सिटीजनशिप अभी बहुत चर्चा में रहा था। जब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था तो उस समय ये बात चल रही थी कि ये जो अमेंडमेंट है ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया सकता है, तो किस भाग के अंतर्गत किया सकता है। ठीक है, तो भाग दो के अंतर्गत नागरिकता संबंधी संस्तुतियाँ दी गई हैं कि कौन नागरिक बनेगा, कैसे बनेगा, और अगर हम नागरिकता में कुछ बदलाव करना चाहते हैं नागरिकता की शर्तों में तो किस आधार पर कर सकते हैं। ये सारी बातें अनुच्छेद पांच से ग्यारह में दी गई हैं। इसके अलावा अब तीसरे नंबर पे आते हैं, जो तीसरा भाग है उसमें मौलिक अधिकारों की बात की गई है। मौलिक अधिकार किसी भी परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होते हैं और अनुच्छेद 12 से लेकर के अनुच्छेद 35 तक इन मौलिक अधिकारों पर चर्चा की गई है। फिर आते हैं हम राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य को अपना जो कार्य है वो कैसे चलाना है, इसके संबंध में केंद्र ने कुछ निर्देश दिए हैं और वो निर्देश भाग चार के अंतर्गत अनुच्छेद 36 से लेकर के इक्यावन तक हैं। ठीक है, तो अनुच्छेद 36 से स्टार्ट होते हैं, अनुच्छेद इक्यावन तक चलते हैं। मौलिक कर्तव्य तो आपको जानकारी है ही कि अनुच्छेद इक्यावन के अंदर ए के अंतर्गत रखे गए हैं। इक्यावन कौ में मौलिक अनुच्छेदों को, सॉरी, मौलिक कर्तव्य को रखा गया है। कितने मौलिक कर्तव्य? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। ठीक है, अब मौलिक कर्तव्य किस भाग के अंतर्गत आते हैं तो बहुत छोटा सा है, बहुत बड़ा तो है नहीं, इसलिए इसको भाग चार के अंतर्गत ही शामिल कर दिया गया। फिर है संघ सरकार। अब संघ सरकार के संबंध में सारी बातें कि भाई संघ का जो राष्ट्रपति है वो क्या होगा, कैसे चयन होगा, कैसे प्रधानमंत्री बनेगा, ठीक है, कैसे हम और जो हमको अधिकारी चाहिए होते हैं उनकी नियुक्ति करेंगे, ये सारी बातें भाग पांच में आती है और इसीलिए भाग पांच आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो संघ सरकार के संबंध में बावन से लेकर के एक सौ इक्यावन तक फिर कार्यपालिका के संबंध में देखिए, अब ये संघ सरकार जो है वो बावन से अनुच्छेद 52 से अनुच्छेद 151 तक रखा गया है। अब इसके अंदर उसको कैसे बाइफरकेट किया गया है, कैसे क्लासिफिकेशन किया गया है, देखते हैं। पहला अध्याय जो इसके अंदर है उसमें कार्यपालिका की बात की गई है कि कार्यपालिका कौन होगी, कैसे होगी, उस कार्यपालिका का कौन कौन अंग होगा। संसद की बात की गई है 79 से 122 तक। फिर राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ 123 से, ठीक है, 123 में ही है, ये आपको याद कर लेना चाहिए, राइट। संघ की कार्यपालिका 124 से 147 तक। भारत का नियंत्रक एवं महाअभिलेखा महालेखा परीक्षक 48 से 51 तक। देखिए इन सभी के संबंध में हमने डिटेल में अभी क्लास करनी है, डिस्कशन करना है, तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत होकर के बस अभी फिलहाल इनको सुनिए और नोट कर लीजिए एक टेबल बना करके बढ़िया तरीके से, कि जब भी आप आगे पढ़ोगे तो आपको रिकॉल हो जाएगा कि हाँ ये हमने पढ़ा था उस समय कि राष्ट्रपति के संबंध में जो चर्चा है वो अनुच्छेद बावन से लगभग अनुच्छेद सत्तर तक की गई है, ठीक है। तो ऐसे करके आपको रिकॉल अपने आप ही हो जाएगा। तो एक प्रकार की एक टाइमलाइन आपके सामने रखी जा रही है। अब संघ सरकार की तो आप बात कर चुके हैं, अब हम आते हैं अनुच्छेद सॉरी आपका भाग छह में, जहाँ पर राज्य सरकारों की बात की गई है, ठीक है। अब राज्य सरकार के संबंध में क्या-क्या है ये देख लीजिएगा आप, ठीक है। इसे आप पॉज करके कॉपी कर लीजिएगा, इतना सारा बोलना हो नहीं पाएगा, ठीक है। हमको कभी काफी चीजें अभी पढ़नी है और आज की क्लास में हमने ये कंप्लीट करना ही है ऑलमोस्ट। इसके बाद ये सारे भाग हैं आपके, देख लीजिएगा, ओके। आप लोगों को अभी मैं ये व्हाट्सएप में भेज दूँगा, आपके ग्रुप में भेज दूँगा पीडीएफ, तो वहाँ से आप इजीली कॉपी कर सकते हैं, ओके। अच्छा, अब निर्वाचन की जो बात है वो किस भाग में कही गई है, तो ये है आपका भाग पंद्रह, फिफ्टीन के अंतर्गत या भाग पांच पंद्रह के अंतर्गत निर्वाचन की जो बातें हैं वो रखी गई हैं और ये अनुच्छेद 324 से 329 तक है। इसके बाद राजभाषा, देखिए मैंने बहुत सारे स्किप कर दिए ऊपर, इसलिए कर दिए कि वो उतने ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना हमने उसको डिस्कस करना है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू जो जो डिस्कस करने वाले हैं मैं डिस्कस कर दे रहा हूँ, बाकी आपको पीडीएफ भेज करके आप लोग उसे कॉपी कर लीजिएगा इजीली। तो हाँ, भाग पंद्रह के अंतर्गत निर्वाचन की बात की गई है कि निर्वाचन कैसे होगा, क्या-क्या उसके आरक्षण की जो प्रमुख सिफारिशें हैं वो हैं, ये सारी बातें इसमें रखी गई हैं। फिर भाग सत्रह के अंतर्गत, सेवनटीन के अंतर्गत राजभाषा की बात की गई है और ये आप लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि 343 से लेकर के तीन सौ इक्यावन तक हिंदी भाषा के संबंध में बात की गई कि हिंदी भाषा संघ की भाषा होगी, हिंदी भाषा प्रादेशिक भाषा होंगी, है ना? और किस प्रकार से हम प्रादेशिक भाषाओं को मान्यता दे सकते हैं, ये सब कुछ। इसके अलावा सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय की भाषा क्या होगी, हिंदी होगी या अंग्रेज़ी होगी, ये सारी बातें आपकी जो हैं भाग सत्रह में रखी गई हैं। फिर आपातकालीन उपबंध भी भाग अट्ठारह में है, राइट। संविधान का संशोधन भाग बीस के अंतर्गत किया जाता है और ये संशोधन जो है तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत रखा गया है। ये पॉइंट भी आप याद कर लीजिएगा कि संविधान संशोधन की संस्तुति भाग बीस अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत की गई है, ठीक है। इस प्रकार से आपके ये भाग कंप्लीट होते हैं। अच्छा, अभी इसमें आपको भाग सात नहीं दिखाई देगा क्योंकि भाग सात जो है उसको सातवें संविधान संशोधन जो कि उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, पूर्ण रूप से उसको समाप्त कर दिया गया है, ठीक है ना। इस प्रकार से भाग सात आपको नहीं दिखाई देगा। और साथ ही भाग चार क तथा भाग चौदह क दोनों का समावेश बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत, और बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। इंपॉर्टेंट संशोधन है, बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें इसमें जोड़ी गई थी संविधान में, ठीक है। और जबकि भाग नौ को को चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानबे, अब चौहत्तरवां संविधान संशोधन भी इंपॉर्टेंट रहता है आपका, क्यों रहता है आगे हम डिस्कस करेंगे इसके संबंध में। और इसके अलावा जो भाग नौ ख है उसको सत्तावनवे नाइन्टी सेवन संविधान संशोधन 2011 में जोड़ा गया है, राइट। तो एक अनुच्छेद का या एक भाग का विलोपन किया गया है संविधान संशोधन सात के द्वारा, और उसके अलावा बयालीस फिर चौहत्तर नाइन्टी सेवन, तो forty two seventy four ninety seven संविधान संशोधन या कहें कि अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा क्रमशः 1976, 1992 एंड 2011 में भाग चार एक या फोर एक या चार क, भाग नौ क और नौ ख को जोड़ा गया है, ठीक है। अब ऊपर का आप ज्यादा याद ना करें, चार पांच मैंने आपको बताए हैं, शुरुआत के चार भाग नहीं पांच भाग, और उसके अलावा आपका राजभाषा, आपात उपबंध और निर्वाचन, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन जो अभी आपको मैंने बताया है कि कौन-कौन से अनुच्छेद में किस भाग को हटाया गया है या किन-किन को जोड़ा गया है, ये सारा का सारा आप याद कर लीजिए, ठीक है। ये पूछने वाले प्रश्न। फिर आते हैं हम प्रथम अनुसूची। अच्छा, अनुसूची में आते हैं तो अनुसूचियों में कितनी अनुसूचियां हैं हमारे संविधान में? बारह अनुसूचियां हैं, लेकिन जब संविधान बना था उस समय बारह नहीं थी, उस समय आठ ही थी, तो बाकी अनुसूचियां जो है वो बाद में सम्मिलित की गई हैं। तो सूचियों से संबंधित जो ये चर्चा है इसमें देखिए प्रथम अनुसूची में राज्यों के नाम और उनके न्यायिक क्षेत्रों को सम्मिलित किया गया है। दूसरी अनुसूची में संघ राज्य क्षेत्रों के नाम और उनकी सीमाओं को सम्मिलित किया गया है, जिसके अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति, राज्यों के राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष, जितने भी जो भी कुछ संघ के कंट्रोल में आता है या की पावर में आता है, उन सभी को दूसरी अनुसूची में रखा गया है, ऐसा करके आप याद रखें। ठीक है, जो जो सेंट्रल जो गवर्नमेंट हमारी है उनके कंट्रोल में होता है वो सब कुछ इसी अनुसूची के अंतर्गत रख दिया गया है। इसके बाद जो तीसरी अनुसूची है उसमें जो ये अभी हमने ऊपर दूसरी अनुसूची में जितने लोगों की रिक्रूटमेंट की थी या जिनका चयन किया था वो क्या-क्या शपथ लेंगे, इससे संबंधित उपबंध करे गए हैं। ठीक है ना, तीसरी अनुसूची में। चौथी अनुसूची में फिर इसके बाद राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए राज्यसभा सीटों का आवंटन किया गया है। ठीक है ना। इसके बाद फिर पांचवी अनुसूची में अनुसूचित और जनजाति क्षेत्रों का प्रशासन, देखिए फिर से याद करिएगा आप, पहली अनुसूची तो राज्यों के लिए हो गई, दूसरी अनुसूची और तीसरी अनुसूची में संघ संबंधी बातें हैं, दूसरी में तो कौन-कौन अधिकारी वर्ग हैं जो संघ के कार्यों में सहायता करेंगे, और तीसरी में उनके द्वारा ली जाने वाली शपथ कैसी होगी, क्या होगी, इस बारे में चर्चा की गई है। अब राज्य का हो गया हो तो हम आते हैं राज्य से छोटी इकाई जो हमारे देश में है वो है राज्य, सॉरी संघ का हो गया हो, दूसरी और तीसरी में हमने संघ का डिस्कशन कर लिया, तो अब संघ से छोटी इकाई होती है राज्य और केंद्र शासित प्रदेश। तो राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में राज्यसभा की जो सीटें हैं वो कैसे आएँगी, इस पर चर्चा की गई है। ठीक है, बाकी पांचवी अनुसूची में अनुसूचित जाति और जनजाति जो क्षेत्र है उनका प्रशासन नियंत्रण कैसे किया जाएगा, इस पर चर्चा की गई है। छठी अनुसूची बहुत ही महत्वपूर्ण है और हो सकता है कि आपकी परीक्षा में पूछी जाए, ठीक है, क्योंकि एक जनरल अवेयरनेस का भी इसमें क्वेश्चन बन जाता है। क्योंकि वर्तमान में जब सीएए चल रहा था तो असम में बोडोलैंड की बड़ी बात चल रही थी, तो ये क्या है, किस अनुसूची में है, तो असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम जो हमारे पूर्वोत्तर राज्य हैं उनको हमारे केंद्र ने संरक्षण दिया हुआ है, उनके संबंध में कुछ स्पेशल प्रोविजन बनाए गए हैं, उन प्रोविजन की बात जो है वो छठी अनुसूची के अंतर्गत रखी गई है। ठीक है ना। सातवीं अनुसूची में फिर संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों के संदर्भ में कुछ बातें रख करके राज्य और केंद्र के मध्य किस प्रकार से हम शक्तियों का विभाजन करेंगे ये उपबंध किया गया है। तो सातवीं अनुसूची में क्या है, राज्य और केंद्र के मध्य शक्तियों का विभाजन करने के लिए संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों की चर्चा की गई है। संवर्त संघ सूची में तो पहले 97 विषय थे, लेकिन अब इसमें 100 विषय हैं।
राज्य सूची में पहले 66 थे, अब 61 है, कम हो गए हैं। समवर्ती सूची में पहले 47 थे, अब 52 हैं, ज़्यादा हो गए हैं, ठीक है। इस प्रकार से याद कर लीजिएगा। आठवीं अनुसूची में संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाएँ। तो आठवीं अनुसूची की जब हम बात करते हैं तो जो राज्य भाषा है या प्रादेशिक भाषा है, उनके संबंध में सारे उपबंध आठवीं अनुसूची में रखे गए हैं, जो कि 344 से तीन सौ इक्यावन के अंतर्गत आते हैं। कितनी हमारी राजभाषाएँ हैं, सॉरी प्रादेशिक भाषाएँ हैं, तो फ़िलहाल 22 प्रादेशिक भाषाएँ हैं, जो कि पहले जब भारत राष्ट्र का निर्माण हुआ था उस समय 14 मात्र थी। कौन कौन सी हैं याद कर लीजिएगा, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। असमिया है, बांग्ला है, बोडी है, फिर बोडो है, डोगरी है, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू, ठीक है। अब इनमें किस भाषा को किस वर्ष और किस संविधान संशोधन के अंतर्गत शामिल किया गया, ये अभी आप लोगों को एक अलग से क्लास में पढ़ाया जाएगा। जब हम हिंदी भाषा पर चर्चा करेंगे तो वहाँ पर हमारा ये ऑटोमेटिकली आ जाएगा, तो यहाँ डिस्कस नहीं करते। आठ अनुसूचियाँ थी जब हमारा भारत का संविधान बना था। अब देखिए बाकी अनुसूचियाँ कैसे शामिल हुई हैं। सबसे पहला संविधान संशोधन हुआ है 1951 में। अब यहाँ पर आपके लिए एक क्वेश्चन तो यही बन जाता है कि पहला संविधान संशोधन किस वर्ष किया गया, तो संविधान लागू होने के एक वर्ष बाद 1951 में पहला संविधान संशोधन कर दिया गया और इसके माध्यम से नवी अनुसूची को जोड़ा गया, ठीक है ना, याद कर लीजिएगा आप। इसके बाद दसवीं अनुसूची की हम बात करते हैं तो दसवीं अनुसूची में दल बदल कानून है, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए। और ये सॉरी बावनवे संविधान संशोधन यानी फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट बिल द्वारा इसको जोड़ा गया है। अब ये फिफ्टी सेकेंड संविधान संशोधन कब हुआ था? 1985 में हुआ। देखिए यहाँ पर आपको सिर्फ ये नहीं रटना है कि किस अनुसूची में कौन सा विषय है, बल्कि आपको साथ ही साथ जितना हो सके संविधान संशोधन भी याद कर लेने हैं, ठीक है। अगर नहीं तो अलग से आप पढ़ते तो उसमें ही पूछा जाता है कि बावनवे संविधान संशोधन के माध्यम से कौन सी अनुसूची को सम्मिलित किया गया, तो दसवीं को किया गया, यहाँ भी पढ़ लीजिए, बाद में भी पढ़ लीजिएगा। और इसके अंतर्गत दल बदल कानून को रखा गया। ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती शक्तियों के संदर्भ में बहुत महत्वपूर्ण है। पंचायती राज की जो सिफारिशें हैं वो आप सभी लोगों को जानकारी है कि सेवेंटी थर्ड एंड सेवेंटी फोर्थ अनुच्छेद जो संविधान संशोधन हुए हैं उसमें जोड़ा गया है, ठीक है। तो सेवेंटी थर्ड में आपका जो लोकल बॉडीज होती हैं इसकी ग्राम पंचायत या फिर नगर पंचायत या जिला पंचायत इनके संबंध में उपबंध हैं और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में जो नगर पालिका नगर निगम है, इनके संबंध में उपबंध है। ठीक है ना? आगे पढ़ना है हमने इसको डिस्कस करेंगे। इसके बाद है बारहवीं अनुसूची। बारहवीं अनुसूची में आपका नगर पालिकाओं की शक्तियों को रखा गया है। ठीक है, सॉरी थोड़ा गलत बोल गया मैं यहाँ पर। 73 जो संविधान संशोधन है वो उन्नीस में हुआ है, तो इसमें सिर्फ़ ग्यारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया है जिसमें पंचायती शक्तियाँ हैं, जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत। बारहवीं अनुसूची में रखा गया है नगर पालिका या नगर निगम को, ठीक है, जो कि चौहत्तरवें यानी कि सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में पारित किया गया, लेकिन ये भी उसी वर्ष हुआ है 1992 में। तो दो अलग अलग संविधान संशोधन 73, 74 एक ही वर्ष में हुए हैं 1992 में, और इनको इनके माध्यम से क्रमशः ग्यारहवीं और बारहवीं सूची को सम्मिलित किया गया है। ठीक है, तो आज हम इतना ही डिस्कस कर रहे हैं। I hope कि जितना मैंने बोला है, जितना पढ़ाने का प्रयास किया है, वो आपको समझ में आया होगा। और फिर से बताना चाहता हूँ कि ये जो टॉपिक्स हैं ये हमारे सिर्फ़ स्क्रीनिंग के पॉइंट ऑफ़ व्यू से हम इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है, और इसकी आगे की जो चर्चा है डिटेल में होगी, तो ये सारी ही बातें जो हम डिस्कस किए हैं वो वहाँ पर ऑटोमेटिकली आपकी शामिल हो जाएँगी। Okay, thank you all.